नमस्कार, राम राम और आप सभी को मेरा प्रणाम। सबसे पहले आज का वीडियो मैं इसलिए लेकर आया हूँ कि आप लोग से बताऊं या ना बताऊं, अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरा देखिएगा, नहीं तो अभी इसी वक्त इस वीडियो को छोड़कर चले जाइए, क्योंकि यह टॉपिक कोई छोटा मोटा टॉपिक नहीं है। क्योंकि जिस चीज़ को लेकर के इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ, आज जिस शख्स ने मेरी आंखें खोली है, शायद इस वीडियो को देखने के बाद आपकी भी आंखें खुल जाए। क्योंकि अभी कुछ देर पहले कुछ देर पहले मैं वीडियो देख रहा था किसका, pathan Bhai का, क्योंकि मैं pathan Bhai का सब्सक्राइबर हूँ, मैं उनका वीडियो काफ़ी देखता हूँ। जब भी वो वीडियो अपलोड करते हैं, चाहे वो क्रिकेट के ऊपर हो, चाहे किसी आ, कोई भी मुद्दा हो उनका, जब भी वीडियो डालते हैं सबसे पहले उनका वीडियो मैं देखता हूँ और वीडियो मेरे पास आ भी जाता है। और साथ में आलोक भाई का भी वीडियो देखता हूँ, आलोक भाई का भी मैं सब्सक्राइबर हूँ और उनका भी वीडियो मैं देखता हूँ। आज जो बात हो रही है, बात ये हो रही है कि आलोक भाई ने pathan Bhai का सपोर्ट इसलिए किया कि pathan Bhai कभी किसी भी मुद्दे पे झूठ नहीं बोलते। अगर कोई बात बोली है तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई रीजन तो जरूर है। अब बात यह है कि कल जो pathan Bhai ने वीडियो बनाई थी उसके ऊपर आलोक भाई ने रिएक्ट किया और उसी रिएक्ट को लेकर के आज pathan Bhai ने उन्हीं के ऊपर एक और वीडियो बनाई और उन्होंने यह बात कही कि आलोक भाई इंडिया में पहली बार किसी यूट्यूबर ने मेरे वीडियो के ऊपर रिएक्ट किया और मेरा सपोर्ट किया। ये हंड्रेड परसेंट है कि आलोक भाई ने उनके ऊपर रिएक्ट किया, एक अच्छी बातें बताई और बहुत अच्छी बातें बताई। और हम भी pathan Bhai का सपोर्ट करते हैं। अब pathan Bhai कोई भी चीज़ कहने से पहले या बोलने से पहले कभी भी डरते नहीं है और ना किसी के आगे झुकते हैं। अब रह गई बात इस वीडियो की, तो पहले आप इस क्लिप को देखिए।
नमस्कार दोस्तों, dd react के एक और reaction video में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो है बड़ा मजेदार वीडियो होने वाला है। pathan Bhai का वीडियो है, पाक ड्रामेबाज यूट्यूबर अरेस्टेड फ्रॉम पुलिस, सब ड्रामा है। तो जैसा कि आप सबको पता है कि सोहेब चौधरी जो हैं real entertainment TV वाले, उनके बारे में अब तक पता नहीं चल पाया है। बकौल उनके चैनल कि भाई उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और जो उनके साथी काम करते हैं उनके साथ, वो लोग कह रहे हैं कि जी अभी तक मिसिंग हैं, अभी तक घर नहीं आए हैं। तो ये वाकई बहुत चिंताजनक बात है। वैसे भी पाकिस्तान में फ्रीडम ऑफ स्पीच का तो आप लोगों को पता ही है, वो आरआईपी हो चुका है, रेस्ट इन पीस हो चुका है मामला, वो कब्र में दफन हो चुका है। कोई भी बोलने की कोशिश करता है उसको दबाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। अब देखते हैं कि देखिए हर एंगल समझना जरूरी है। अब pathan Bhai कुछ नया एंगल लेकर आए हैं तो इनको भी सुनना जरूरी है। और मुझे लगता है कि भारतीयों को pathan Bhai की बातें जरूर सुननी चाहिए। ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताएंगे ये, और उसके बाद उस पर विचार करिए, बहुत जरूरी है, भारतीयों के लिए बहुत जरूरी है। चलिए।
पाकिस्तान में जब इमरान खान को पकड़ा गया था, उसके बाद से एक पुलिस हेडक्वार्टर या फिर एक म्यूजियम को आग लगाया था उनके बंदों ने इमरान खान के, तो पाकिस्तान के अंदर एक एक जो है नया कानून आया था। उस कानून में ये लिखा गया था, इसके बाद अगर पाकिस्तान में किसी ने पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ कोई वीडियो बनाई या कमेंट भी किया, उसको जेल में डाला जाएगा। भाई एक यूट्यूबर है पाकिस्तान के अंदर जिसे जो दूसरे यूट्यूबर के साथ लड़ पड़ा है, उसको पुलिस ने पकड़ा है। तो सोशल मीडिया के अंदर जो है वो शोएब अख्तर नाम है उसका, शोएब अख्तर को पकड़ लिया। एक यूट्यूबर है हिंदुस्तान
Sohaib Chaudhary, <laughs> शोएब अख्तर तो <laughs> अच्छा चलिए ठीक है,
की तारीफ करता है, पाकिस्तान की आवाम को माइक आगे लेके उनको बुरा भला बोलता है, उनको बोलता है तुम लोग ऐसे करते हो, हिंदुस्तान इतना अच्छा है। अब मेरे ख्याल से वो पाकिस्तानी जो है, आपको पता है अक्सर पाकिस्तानी youtubers अक्सर बीच में लड़ते रहते हैं ख़ुद को फेमस करने के लिए। ये इनकी पुरानी आदत है। ये बोलते हैं हमें गालियाँ दो लेकिन हमें फेमस कर दो, हमें सेलिब्रिटी बना दो, यूट्यूब के अंदर पैसे कमाने हैं, क्योंकि भाई डॉलर इतना ऊपर है, पाकिस्तान के अंदर काम धंधा है नहीं। अब लोग जो है वो बोल रहे हैं यार ये शोएब अख्तर जो है ये इसकी इसको पुलिस ने पकड़ा है यार, इसका साथ दो इसका। देखें भाई, मैं आपको एक बात बताऊं, साफ सुथरी मेरे दिल की बात क्या है। बहुत सारे पाकिस्तान के ऐसे youtubers आए जो स्टार्टिंग में हिंदुस्तान को गालियां देते थे। जब उनको पता चला कि दुकान ही नहीं चल रही हमारी, तो लोग आके सिर्फ कमेंट में गाली दे के निकल जाते हैं, वीडियो तो देखते ही नहीं है, तो कैसा होगा। वो उन्होंने अपना कंटेंट चेंज करके हिंदुस्तान की तारीफ कर रहे हैं। देखो भाई, मैं आपको साफ बात बताऊं, पाकिस्तान के अंदर अगर आपने सच बात बोलनी है, अगर आपने हकीकत बोलनी है, पड़ोसियों का साथ देना है, तो आप अपने इदारों को पकड़ो, आप अपने पुलिस को पकड़ो, अपनी आर्मी को पकड़ो, आईएसआई को पकड़ो, आईएमआई को पकड़ो, अपनी सरकार को बुरा बोलो। तो आवाम ने क्या किया है, पाकिस्तान की आवाम ने क्या किया है? पाकिस्तान की आवाम बेचारी तो गरीब आवाम है, बिना गाली के गाली के बजाय कुछ कर भी नहीं सकते वो लोग। ये मानता हूं मैं कि पाकिस्तान की आवाम गालियां देते हैं हर जगह पे, हर कमेंट में, कोई भी प्लेटफॉर्म हो सोशल मीडिया का, पाकिस्तान की आवाम गालियां देते हैं, उनके अलावा उन्होंने कुछ नहीं किया। अगर करना है तो अपनी आईएसआई के खिलाफ बोलो। एक भी वीडियो मुझे बताओ पाकिस्तान का एक भी यूट्यूबर जो लाडला हो, आप लोगों के आंखों का तारा हो, एक भी आप मेरे को यूट्यूबर बनाओ बता दो जिसने पाकिस्तान के आईएसआई के खिलाफ वीडियो बनाई हो, जिसने पाकिस्तान के आर्मी के खिलाफ वीडियो बनाई हो, जिसने पाकिस्तान के पुलिस के खिलाफ वीडियो बनाई हो, जिसने पाकिस्तान की सरकार को डायरेक्टली बोला हो कि तुम हरामखोर हो, तुम दहशतगर्द हो। भाई पड़ोसी देश के अंदर ये जो दहशतगर्दियां करवा रही है, ये कौन करवा रहा है? ये आम आवाम करवा रही है या फिर वहां की सेना करवा रही है? भाई सेना करवा रही है। जब सेना करवा रही है तो सेना की आंखों में आंखें डाल के बात करो, सेना का नाम लेके मेंशन करके बात करो कि दहशतगर्द हमारी आर्मी है, दहशतगर्द जो है वो हमारी आईएसआई है। जैसे मंजूर पश्तून जो पीटीएम पार्टी का लीडर है वो करता है, जैसे बलोच लोग बोलते हैं। तुम तो आम आवाम को पकड़ के माइक उनके सामने तुमने तुमने हिंदुस्तान को क्यों बुरा बोलते हो, हिंदुस्तान तो अच्छा है, हम बुरे हैं। भाई आम आवाम ने क्या किया है, वो कर भी क्या सकते हैं।
उनकी औकात भी नहीं है कुछ करने की, वो बिना गा, गाली के बजाय। अगर आपने वाकई हिंदुस्तान के बड़े गमख्वार हो तुम लोग, बड़े हिंदुस्तान के तुम लोग लाडले हो, प्यारा है हिंदुस्तान तुम लोगों को, पड़ोसी देश अफगानिस्तान प्यारा है, तो फिर आईएसआई के ऊपर वीडियो बनाओ, बड़े हरामी।
देख लिया आपने। अब इस वीडियो में आलोक भाई क्या कर रहे हैं? आलोक भाई यही कह रहे हैं कि अगर pathan bhai कुछ बोल रहे हैं या कुछ अलग लेकर आए हैं तो जाहिर सी बात है कुछ अलग ही होगा, जाहिर सी बात कुछ अलग ही होगा। लेकिन दूसरी तरफ हमें जो चीज़ नहीं पता थी, हमें जो चीज़ नहीं पता थी, अब तक नहीं पता थी, उस चीज़ के ऊपर अगर हम डिटेल में जाएं तो जितने भी यूट्यूबर हैं पाकिस्तान में, जितने भी यूट्यूबर हैं, आज से कुछ साल पहले जब उन लोगों ने अपनी यूट्यूब जर्नी शुरू की थी तो वह लोग सारे के सारे पाकिस्तान के जितने भी यूट्यूबर थे वो सारे के सारे हिंदुस्तान की बुराई कर रहे थे। और यह बात मैं ही नहीं कर रहा हूँ, यह बात पिछली वीडियो में pathan bhai ने खुद कहा था कि जब उनको पता चला कि जब हम पाकिस्तान के फेवर में वीडियो बना रहे हैं तो हमें हिंदुस्तान के लोगों के द्वारा गालियाँ मिल रही है, हमारी दुकानें नहीं चल रही है, तो हम पैसे कैसे कमाएंगे? यूट्यूब से पैसा देने वाला जब उसको व्यूअरशिप ही नहीं मिलेगी, उसके सब्सक्राइबर ही नहीं रहेंगे, उनके वीडियो पे व्यूज नहीं आएंगे, उनको वीडियो को रिपोर्ट किया जाएगा, उनके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा रिपोर्ट करेंगे लोग, स्ट्राइक मारेंगे, तो कहाँ से वीडियो चलेगा, कहाँ से उनकी दुकानें चलेगी। ये बात तो सत्य है। पठान, pathan bhai ने बहुत अच्छी बात कही, क्योंकि अभी तक जो हमें जानकारी थी, जो आप लोगों को जानकारी है, इस बात को लेकर के हम सभी लोग बड़ी चिंतित रहते हैं कि पाकिस्तान हमारे देश पे हमला कर देता है बिना सोचे समझे, या आतंकवादियों को भेज देता है, हमारे, हमारे जवानों को शहीद कर देते हैं। ये सिर्फ सोची समझी साजिश नहीं होती, इसके पीछे प्रॉपर प्लानिंग होती है। जैसा कि वहाँ की जो आर्मी है, उनका कहना है कि वहाँ की जो आर्मी है ये सारा गेम करवाती है। और ये बात सत्य है कि अगर आर्मी ही नहीं हो, अगर आर्मी पाकिस्तान की आर्मी नहीं होती तो टीटीपी पैदा नहीं होता। आज बलूचिस्तान को जो वहाँ पर मामला चल रहा है, वहाँ पे लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और जो टीटीपी बनी हुई है, जो तहरीके पाकिस्तान करके जो संगठन बना हुआ है, वो पाकिस्तान की आर्मी के द्वारा ही बनाई गई है, उनके आतंक के द्वारा ही बनाई गई है। क्योंकि कभी भी बलूचिस्तान में वहाँ के लोगों को शांति से रहने नहीं दिया जाता। और अभी आपने कुछ दिन पहले एक चीज़ और देखी थी कि अफगानिस्तान के जो लोग थे, तकरीबन, तकरीबन वहाँ पर 12 से 13 लाख लोगों को पाकिस्तान से भगाया गया। उनके घर, उनके जो झोपड़पट्टी थे, उनके दुकान थे, उनके मकान थे, उनके जो भी कुछ थी, जो कोई तीस साल से रह रहा था, कोई पच्चीस साल से रह रहा था, उनको वहाँ से पाकिस्तान में से वहाँ की फौज, पाकिस्तान की फौज उन्हें लात मार के, उन्हें घूसे मार के, उन्हें बंदूक के डंडे मार के, उनको हर तरीके से प्रताड़ित करके उनको वहाँ से भगाया गया। ये बात सत्य है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर pathan bhai Shoaib Chaudhary का सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो इसके पीछे कहीं ना कहीं रीजन है, कोई ना कोई रीजन होगा, इसके लिए हम भी pathan bhai का सपोर्ट करते हैं। पहले आप इस वीडियो को देखिए pathan bhai क्या कह रहे हैं, उसके बाद फिर हम आगे बात करते हैं।
बड़े अपने आप को एनालिस्ट कहते हैं डॉक्टर कमर चीमा, आप उनका चैनल जाकर देखिए, हर एक बात में मोदी की फोटो नजर आएगी और भारत की बात होगी। आप पिछले उनके सौ वीडियोस उठा लीजिए और मुझे दिखा दीजिए कि कोई एक वीडियो में उन्होंने बलूचिस्तान की बात की हो। किसी एक वीडियो में दिखा दीजिए जिसमें बलूचिस्तान की उन जो आ, महिलाएं हैं उनकी बात की गई हो। एक वीडियो, सिंगल वीडियो दिखा दो। और इनके सारे वीडियोस भारत के ऊपर है, सारे। इनको पाकिस्तान की इतनी बड़ी प्रॉब्लम दिखी नहीं रही, लेकिन भारत की हर प्रॉब्लम, हर अचीवमेंट से इन, इनको वीडियो बनाना है। आप ये पूरा मामला समझिए, मोडस ऑपरेंडी समझिए। मैं अभी बैठा हूं काउंटर करने के लिए, क्योंकि सीधे खुला मैदान नहीं दिया जा सकता। जो लोग मुझसे कहते हैं ना कि आप प्रमोट करते हो, आप ये करते हो, आप वो करते हो, भाई जो डीप बात है वो समझो। खुला मैदान दे दिया जाए, जो उधर बोला जाए वो सब जाने दिया जाए, भाई देखने वाले तो भारतीय हैं ना। तो अगर मैं काउंटर करूंगा, फैक्ट्स लेकर आऊंगा, तो हमारे जो भारतीय भी देखेंगे वो फैक्ट तो देखेंगे, फिर वो फैक्ट ले जाके उन पाकिस्तानी चैनलों पर मुंह पर मारेंगे और अपनी ताकत दिखाएंगे। अपनी पावर को पहचानिए भारतीयों, अपनी ताकत दिखाइए कि तुम सही बात बोलो। ये करवाना है और ये छोड़ना नहीं है। खुलेआम उधर से अगर फायरिंग हो रही है तो क्या इधर हमारे बॉर्डर वाले बंदे बैठ जाए, छोड़ दो? नहीं नहीं, जवाब नहीं देना। क्यों नहीं जवाब देना भाई? अगर उधर से एक गोली चलेगी, इधर से दस गोलियां चलेंगी। अगर उधर से एक प्रोपेगेंडा यूट्यूब पर डाला जाएगा, मैं इधर से दस फैक्ट लेकर आऊंगा उसके लिए। आप बताइए कि ये फैक्ट लेकर आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए।
विधवा हुई हैं हमारे देश के अंदर। लोग अक्सर मेरे से कमेंटों में पूछते हैं, pathan bhai अफगानिस्तान में हिंदू सिख का क्या हुआ? अरे मेरे भाई, अफगानिस्तान में वार चल रही है पिछले 40 साल से। मैं आपको बताऊं, आप जाके गूगल में सर्च करें, कैलकुलेट करें कि कितने हिंदू, कितने सिख और कितने मुसलमान मरे हैं अफगानिस्तान के अंदर। जितने मुसलमान मरे हैं उसका एक हिस्सा सिख और हिंदू जो है मरे हैं, यानी कि 75% खुद अफगानिस्तान के मुसलमान मरे हैं और वो सिख और हिंदू वो भी तो अफगानिस्तान के हमारे भाई थे। हम उस पे भी क्या कर सकते हैं? एक देश हमारे साइड में पड़े होके हमारे लोगों को मार रहा है, उसको देखें, जब वो अफगानिस्तान के लोगों को मारता था तो उसको इतना फायदा नहीं था।
जब वो हमारे देश के अंदर कोई ऐसी कम्युनिटी के लोगों को मारता था कि दुनिया ऑब्जेक्शन उठाए तो उनका बड़ा फायदा हुआ करता था। इस वजह से वो लोग हिंदू सिख को टारगेट करते थे, इस क्रिश्चियन को टारगेट करते थे। और हर देश में यही होता है कि फॉरेनर को जाके मारो, दुनिया उस पर बात करेगी, भाई इस देश में नहीं जाना, ये सेफ नहीं है ये देश। ताज होटल पे जब हमला हुआ था हिंदुस्तान में, तो बताइए कितने फॉरेनर लोग मारे गए थे? क्या हमने आज तक किसी हिंदुस्तानी से ये पूछा कि पला देश का बंदा आया हुआ था ताज होटल में, उसे आप लोगों ने क्यों मारा? क्योंकि हमें नॉलेज है, हमें पता है कि उसे किसने मारा था। यही मसला सेम टू सेम अफगानिस्तान के अंदर हुआ है। अगर हिंदू सिख से अफगानिस्तान के लोग या अवाम नफरत करती तो ये जो आप देख रहे हो क्रिकेट ग्राउंड में या फिर हिंदुस्तान के देश में या फिर अफगानिस्तान आए हुए मेहमान जो ब्लॉगर जो यूट्यूबर आते हैं उनको क्यों गले लगाते हैं? अगर अफगानिस्तान के मुसलमान हिंदू को बुरा मानते तो उन तालिबान जैसे कट्टर मुस्लिम एक हिंदू को अपने साथ दस्तरखान पे बिठा के खाना खिला रहे हैं, घर पे दावत दे रहे हैं, हमारे साथ चलो खाना खाओ चाय पियो। ये चीजें फिर ना होती। अगर नफरत होती तो फिर सबको नफरत होती। वो एक दहशतगर्द माहौल था दोस्तों जब अफगानिस्तान के अंदर। आप बताइए, जब मेरे इतने भाई मारे गए अफगानिस्तान के अंदर, मेरे इतने घर उजाड़े गए, मेरा अफगानिस्तान तीन दफा मेरी सरकार गिराई गई, मेरे प्राइम मिनिस्टर को अफगानिस्तान के कैपिटल काबुल में लटकाया गया, मेरी जो आर्मी को दो दफा जो है वो तोड़ा गया, सरकार चेंज कर दी गई हमारे देश की। मैं कैसे उस देश के एक यूट्यूबर को सपोर्ट कर सकता हूं? मैं कैसे उस पाकिस्तानी एक बंदे को मैं सपोर्ट कर सकता हूं कि वो जेल चला गया, उसको छोड़िए? कैसे?
pathan Bhai की वीडियो देख करके एक चीज़ तो क्लियर पता चल रही है कि जो बलूचिस्तान के लोग, जो अभी बलोच लिबरेशन के नाम से जो संगठन बना हुआ है, वह लोग पाक आर्मी को क्यों तोड़ती है, क्यों मारती है, क्यों उनसे उन इतना झगड़ा मोल लेती है, इसके पीछे कहीं ना कहीं कोई रीजन है। आज pathan Bhai ने एक एक चिट्ठा खोल कर रख दिया। हम अभी तक तो हम समझ रहे थे कि चलो भाई जो Sohaib चौधरी कर रहा है वो अपने देश के लिए कर रहा है या फिर अपने लोगों के लिए कर रहा है। एक्चुअली में इस इस वीडियो को देखने के बाद एक चीज़ तो मेरे को समझ में आ रही है कि शोएब चौधरी हो चाहे पाकिस्तान का कोई भी यूट्यूबर हो, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी दुकान चला रहा है। अगर इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर आपकी आंखें नहीं खुल रही है, भारतीयों की आंखें नहीं खुल रही है, जैसा कि आलोक भाई ने बोला कि आपकी आंखें नहीं खुल रही है कि, कि अगर सरहद पार से खुलेआम फायरिंग हो रही हो और यहाँ पर लोग हाथ पे हाथ धरे बैठे हो तो ऐसा हो नहीं सकता। तो हमें काउंटर करने के लिए हमें जवाब तो देना पड़ेगा, फैक्ट तो लाने पड़ेंगे। अब फैक्ट की बात करें तो आप जितने भी यूट्यूबर हैं पाकिस्तान के, आप उनको इस टाइम उठाकर देख लीजिए, उनके यूट्यूब चैनल पर आपको सिर्फ एक ही कंटेंट मिलेगा, वो है इंडिया।
सिर्फ इंडिया, और कुछ भी नहीं मिलेगा। ये मैं खुद मैं वीडियो देख करके बता रहा हूँ और कोई अलग से नहीं बता, क्योंकि अभी रात्रि के कुछ समथिंग एक बजने वाला है, इस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो pathan Bhai का जो कहना है कि जो बलोच बलोचिस्तान का जो लिबरेशन अभी तैयार किया है इन लोगों ने, जो बलोचिस्तान के लोगों ने, वो पाकिस्तान की आर्मी से लड़ने के लिए तैयार किए। और टीटीपी भी इसी इन्हीं लोगों के आतंक की वजह से बनी है, क्योंकि जो अभी pathan Bhai ने बताया कि जब किसी के ऊपर ज़्यादा आतंक करोगे तो लड़ने पर उतारू हो जाता है। और यही बात आज तक हिंदुस्तानियों को नहीं पता थी, मुझे भी खुद नहीं पता थी। ख़ास तौर पे जो पाक आर्मी है वहाँ पे हिंदू को, चाहे सिख हो चाहे हिंदू हो चाहे क्रिश्चियन हो, उनको कभी महत्व नहीं देते, माइनॉरिटी को कभी महत्व नहीं दिया गया आज तक पाकिस्तान में। ये बात तो सत्य है। और आपने बहुत सारे लोगों के, आपने शोएब चौधरी के वीडियो में भी मैंने देखा था, आपने बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया पे वीडियो आते रहते हैं कि आज हिंदू को, हिंदू लड़की को किडनैप कर लिया गया, आज हिंदू को मार दिया गया, आज क्रिश्चियन के चर्च को जला दिया गया। ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट आपको देखने को मिले होंगे और मैंने भी देखे हैं, आपने भी देखे होंगे। ये बात गलत नहीं है और इस पे सिर्फ हम ही लोग बात नहीं कर रहे हैं। इस पे इस समय हिंदुस्तान में ही नहीं, पाकिस्तान के बहुत सारे यूट्यूबर शोएब चौधरी के सपोर्ट में खड़े हैं। और मैं भी पिछला वीडियो मैंने एक तरीके से मान के चलिए शोएब चौधरी के सपोर्ट में ही बनाया था, लेकिन मेरी आंखें तब खुली जब इस वीडियो को मैंने देखा है। इस वीडियो में अगर pathan Bhai बोले हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई सच्चाई होगी, कोई ना कोई कहते हैं कि जो आदमी जिसका भुक्तभोगी होता है वही उस घटना का वर्णन कर सकता है, और ये बात तो सत्य है। अगर इन्होंने उस घटना को देखा है तो जाहिर सी बात है उस बातों को ये बता रहे हैं, क्योंकि इनका कहना है कि जो अफगानिस्तान में और पाकिस्तान के बॉर्डर पे, अफगानिस्तान और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, सबका रिलेशन किसी का उस पार के लोग हैं, कोई इस पार के लोग हैं, तब पाकिस्तान आर्मी क्या करती है कि उस पर इस समय बॉर्डर इतना कहते हैं कि इतना सख्त कर दिया है कि ना कोई इस पार आएगा ना कोई उस पार जाएगा। और वही चीज़ अफगानिस्तान के लोग भी कह रहे हैं और पाकिस्तान के लोग भी कह रहे हैं कि भाई ये बॉर्डर नहीं है, ये रास्ता है, इसे खुला रहने दो। लेकिन पाकिस्तान की जो आर्मी है वो इसके ऊपर अगर कोई आवाज़ उठाता है तो उनको वहाँ से गायब करवा दिया जा रहा है। और यही बात बलूच बलूचिस्तान में हो रही है, क्योंकि बलूचिस्तान में जो अभी वहाँ पर आ, क्या बोलते हैं प्रोटेस्ट हो रहा है, इसलिए हो रहा है कि वहाँ के लोगों को गायब करवा दिया गया है।
और ये बात सत्य है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आलोक भाई का भी कहना सही है, तो मैं हंड्रेड परसेंट pathan bhai के सपोर्ट में हूँ। और चाहे वो Sohaib Chaudhary हो, चाहे वो मुजम्मिल कुरैशी हो, चाहे वो सना अमजद हो, चाहे नैला सैला हो, चाहे वो कोई भी आयरा गैरा नत्थू खैरा हो पाकिस्तान के यूट्यूबर, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। बात ये आती है कि हाँ, हम उनके सब्सक्राइबर हैं, उनके कंटेंट को देखते हैं, कुछ अच्छी चीज़ें बताते हैं, तो चलो उसको हम लेने के लिए, हम हिंदुस्तानी ज़रूर हैं, हमारे अंदर भी दिल है, हमारे अंदर भी मानवता है, हमारे अंदर भी इंसानियत है। हम इंसानियत के नज़रिए से अगर देखें तो हम उनको सपोर्ट करते हैं, लेकिन जहाँ पे बात करनी है, आप अपने जो ये जो सियासत के सियासतदान है उनसे तो कभी सवाल नहीं किए, आप अपने आईएसआई से कभी बात नहीं किए, आप अपने मुख्यमंत्री जो वहाँ के जो एरिया के जो प्रेसिडेंट होते हैं, जो छोटे मोटे, जिसे हमारे यहाँ मुख्यमंत्री है, पार्षद है, और आपको मान के चलिए जो भी हमारे यहाँ लोकल नेता होते हैं, उनसे तो कभी बात करते हुए नहीं दिखा गया। किसी भी यूट्यूबर को आपने पाकिस्तान के किसी भी यूट्यूबर को आपने उन नेताओं के पास में कभी बात करते हुए देखा? कभी नहीं देखा। ये बात pathan bhai का कहना हंड्रेड परसेंट सही है और मैं इस बात से हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ। बाकी आपको इस वीडियो में ऐसा क्या लगता है जो हमें बताने में या आपको सुनने में फ़र्क लगता हो, क्योंकि वीडियो में कमेंट करना न करना वो आपकी बात है, वो आपकी दिमाग के ऊपर सोच में या आपके समझ में जो भी फ़र्क लगे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं। pathan bhai ने सही कहा या आलोक भाई ने सही कहा या मैं सही कह रहा हूँ, मैं जी pathan bhai के फेवर में बात कर रहा हूँ तो मैं गलत कर रहा हूँ या सही कर रहा हूँ, ये आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी और भी एक इम्पोर्टेंट बात है, बहुत ही महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ, क्योंकि pathan bhai का जो पूरा वीडियो मैंने देखा, एक बात यहाँ पे क्लियर समझ में आई कि जो पिछले 40 साल से जो pathan bhai ने देखा है, उनकी उम्र 40 से 42 साल की उम्र है, और पिछले 40 से 42 साल उन्होंने जो देखा है वही बात आज उस वीडियो में बता रहे थे। और इस वीडियो को देखने के बाद जब आप इंडियन अपने आप को कहते हैं, जब मैं अपने आप को हिंदुस्तानी कहता हूँ, जब मैं अपने आप को भारतीय कहता हूँ, तो मुझे एक वाक्य नहीं, ऐसे सैकड़ों हजारों वाक्य नजर आते हैं कि पाकिस्तान से कोई आतंकी घुस जाता हमारे देश में और घुस करके हमारे वीर सैनिकों की की कोई स, अ, सर कलम कर देता था, तो कोई गोली चला के मार देता। अभी रिसेंटली एक जो पुलवामा से पहले, अभी एक महीना पहले भी घटना, चार लोग मारे गए थे। इसके पीछे हाथ किसका है?
इसके पीछे हाथ किसका है? यही पाकिस्तान के आर्मी का ही तो हाथ है। वहाँ पर एक आ, आ, हाफिज सईद करके जो आतंकवादी है, जिसको संरक्षण दे के बैठा हो, जिसको लोग छुपा के रखे हुए हैं, पाकिस्तान आर्मी ही छुपा के रखी है। अरे ये कोई बड़ी बात नहीं, इसके ऊपर भी बात किया था pathan Bhai ने। और ये बात सही है कि हम और आप बड़े भोले हैं, हिंदुस्तानी भोले होते हैं और हर चीज़ के ऊपर बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं, इसीलिए इसका भुगतान हम लोगों ने कश्मीर में देखा है। क्योंकि किसी भी आदमी अरे गहरे नत्थू खैरे पे विश्वास कर लेते हैं, फिर उसका भुगदंड हमें और हमारी पीढ़ियों को भुगतना पड़ता है। तो इस बात को लेकर के ना तो हम चुप रहने वाले हैं, ना तो आप चुप रहिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट जरूर करिए, वीडियो को लाइक करिए और और भी लोगों तक फैलाइए, क्योंकि देखिए अवेयरनेस जितना होगा आपके पास उतना ही आप लोगों को जानकार बनना पड़ेगा, आप बनेंगे भी। अगर आपको जानकारी आपके पास मिल रही है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक फैलाइए। बाकी और भी ऐसे टॉपिक पर हम आपके लिए वीडियो लेकर आते रहेंगे, क्योंकि हमारा वीडियो सिर्फ बनाने का मकसद, देखिए हम वीडियो बनाते हैं रिएक्शन के लिए, हम किसी भी वीडियो को उठाते हैं, उस पर रिएक्शन देते हैं, थोड़ा बहुत रिएक्ट करते हैं, उसके बाद वीडियो को हम वाइंड अप करके रख देते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट वीडियो हम बनाते हैं, ऐसा करते हैं। क्योंकि हमारा मेन मोटो यूट्यूब पर आने का ये नहीं था कि हम आएंगे तो हम ये करेंगे वो करेंगे, ऐसा कुछ नहीं था। हमारा कोई कंटेंट नहीं होता। हम एक शॉर्ट वीडियो, हमारा शॉर्ट चैनल है, हम लोग वहीं पे अपना टाइम स्पेंड कर लेते हैं, हमारा अच्छा लगता है हम लोगों को टाइम स्पेंड करना। लेकिन ये जो लॉन्ग वीडियो बनाता हूँ, इस लॉन्ग वीडियो पे हम कोई ना कोई टॉपिक पे बात करते हैं। अब कोई अगर कॉमेडी होता है तो कॉमेडी के टॉपिक पे बात कर लेते हैं, रिएक्शन दे देते हैं, या कोई अस, असल मुद्दा होता है तो उसके ऊपर टॉपिक पे बात कर लेते हैं, जो हमारे मन में आता है वो बोलते हैं। अब वीडियो आप लोग देखते हैं नहीं देखते हैं वो अलग की बात है, लेकिन इतना तो ज़रूर कहूँगा कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करिएगा, ज़्यादा अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और ज़्यादा अच्छा लगे तो वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही कंटेंट के साथ हम आपसे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।